Hey guys, welcome back to another video. तो यार दिल्ली यूनिवर्सिटी के कट ऑफ्स अब आने वाले हैं और कहीं ना कहीं आपके माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम कॉलेज को प्रेफरेंस दें या फिर कोर्स को प्रेफरेंस दें। जिसके नंबर बारहवीं में अच्छे हैं तो वो डेफिनेटली अपने कोर्स को भी प्रेफरेंस दे सकता है, कॉलेज को भी प्रेफरेंस दे सकता है। उसको अपने मन के हिसाब से या फिर अपने जो चाहता है कॉलेज या फिर कोर्स वो उसको मिल जाएगा। बट जिनके एवरेज मार्क्स है उनको कहीं ना कहीं ये टेंशन होता है कि हम कॉलेज को प्रेफरेंस दें या फिर कोर्स को प्रेफरेंस दें। कभी कभी क्या होता है, जिस कोर्स में वो एडमिशन लेना चाहते हैं वो कोर्स तो मिल जाता है, बट उनके लिए जो चाहते हैं कॉलेज मिलना, वो कॉलेज नहीं मिल पाता है। तो इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि आपको कोर्स को प्रेफरेंस देना चाहिए या फिर कॉलेज को प्रेफरेंस देना चाहिए, और वो कौन कौन से स्टूडेंट हैं जिनको कोर्स को ज़रूर प्रेफरेंस देना चाहिए, कॉलेज को प्रेफरेंस नहीं देना चाहिए, और वो कौन से स्टूडेंट हैं जिनको कॉलेज को प्रेफरेंस देना चाहिए। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में आपको इस तरह के एजुकेशनल, इंफॉर्मेटिव और अकेडमिक से रिलेटेड वीडियोज आपको मिलते रहे। तो फिर चलिए इस वीडियो को शुरू कर। मैं दो कैटेगरी मान के चलता हूँ। पहला वो कैटेगरी है जो उसमें वो स्टूडेंट आते हैं जिनको सिर्फ ग्रेजुएशन करनी है, उनको ये मैटर नहीं करता है कि उनका कोर्स क्या है, बट वो चाहते हैं कि मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए, उसके बाद में फर्दर वो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं। वो उनका जो आगे स्टडी है, हायर स्टडी, उनमें जाना नहीं चाहते। उनका मेन मोटिव ये है कि मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए, वो कोर्स मैटर नहीं करता है कि कौन सा कोर्स हो, वो साइंस का भी हो सकता है, आर्ट्स का भी हो सकता है या फिर कॉमर्स का हो सकता है। तो उनके लिए सिंपल सा फंडा है, आपको कॉलेज को प्रेफरेंस देना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे कोर्स मैटर नहीं करता है, मैं बीए भी कर सकता हूँ, बीए प्रोग्राम भी कर सकता हूँ, बीकॉम ऑनर्स भी कर सकता हूँ, बीकॉम भी कर सकता हूँ, या फिर बीएससी कर सकता हूँ, या फिर बीएससी हम जनरल वाले भी कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको कॉलेज को प्रेफरेंस देना चाहिए, कोर्स को प्रेफरेंस नहीं देना चाहिए। सेकेंड कैटेगरी में ये लेके चलता हूँ, वैसे स्टूडेंट जिनको आगे हायर स्टडी करना है या फिर रिसर्च में जाना है, तो उनके लिए डेफिनेटली कोर्स को प्रेफरेंस देना चाहिए, कॉलेज को प्रेफरेंस नहीं देना चाहिए। अगर आपके एवरेज मार्क्स हैं, आपको कोई भी कॉलेज मिल रहा हो, ठीक है, अगर मान लो आपको बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री करना है, तो ऐसा नहीं है कि आपको बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स मिल रहा है तो आप उसको वो ले लेना, नहीं। अगर आपने सोच रखा है कि मुझे केमिस्ट्री ऑनर्स ही करना है तो आपको केमिस्ट्री ऑनर्स ही लेना है, भले ही वो किसी भी कॉलेज में मिल रहा हो, आपको उसमें एडमिशन ले लेना है, क्योंकि आपको फर्दर स्टडी भी करना है, हायर स्टडी में जाना है या फिर रिसर्च में जाना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि आपका ये फंडा क्लियर होना चाहिए कि ग्रेजुएशन के बाद में एक्चुअल में आपको करना क्या है। आप हायर स्टडी में जाना चाहते हो या फिर किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो। अगर आप गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी करना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको कॉलेज को प्रेफरेंस देना चाहिए। अगर आप हायर स्टडी में जाना चाहते हो या फिर रिसर्च में जाना चाहते हो तो डेफिनेटली आपको कोर्स को प्रेफरेंस देना चाहिए, कॉलेज को प्रेफरेंस नहीं देना चाहिए। तो सिंपल सा फंडा यही है कि आपको सबसे पहले ये क्लियर कर लेना है कि आपको ग्रेजुएशन के बाद में करना क्या है, आपको आगे फर्दर स्टडी करना है या फिर गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी है, तो आपको इसका ध्यान रखना है। मेरा ओपिनियन ये है, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी भी करना चाहते हो तो आपको कोर्स को ही प्रेफरेंस देना चाहिए, कॉलेज को प्रेफरेंस नहीं देना चाहिए, क्योंकि कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद में आपको डेफिनेटली ये चीज़ रियलाइज़ हो जाएगा कि मुझे कॉलेज को नहीं कोर्स को ही प्रेफरेंस देना चाहिए, क्योंकि ग्रेजुएशन बाद में आपको तीन साल अभी कॉलेज में पढ़ना है। तीन साल में आपके बहुत सारे अभी ऐसे चीज़ें हैं जो चेंज होंगी, आपका माइंड भी चेंज हो सकता है कि नहीं मुझे अब ये चीज़ करना है, आगे फर्दर स्टडी करना है। तो डेफिनेटली आपको कोर्स को ही प्रेफरेंस देना चाहिए, कॉलेज को प्रेफरेंस नहीं देना चाहिए। तो I hope आपको अभी पॉइंट क्लियर हो गया होगा। इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि आपको सबसे पहले ये डिसाइड कर लेना है कि ग्रेजुएशन बाद आपको क्या करना है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। I hope आपको एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा।